Hello friends, welcome to Bimmu's kitchen. Friends, आज बन रहे हैं छोले, खट्टे छोले, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, जो पूरी के साथ, चावल के साथ आप किसी भी तरह से खा सकते हैं। चावल के साथ भी टेस्टी लगते हैं और पूरी के साथ भी। बहुत ही मस्त, एकदम बढ़िया कलर आया है छोले का। तो चलिए आगे बताते हैं कि कलर के लिए हमने क्या डालना है और इस तरह गाढ़े छोले बनाने हैं बिना लहसुन प्याज के। आजकल श्राद्ध पक्ष चल रहा है, पितृपक्ष, तो हम लहसुन प्याज का इस्तेमाल नहीं कर, करते हैं। आने वाले दिनों में पितृपक्ष आ रहा है। तो चलिए आधा किलो छोले अच्छे से धो लिए हैं मैंने और उसके बाद इसमें एक खुले से बर्तन में डालेंगे क्योंकि चना जो है बहुत पानी सोख करता है। और उसके बाद इसे अच्छा सा पानी से भर के पतीले को ढक देंगे ओवरनाइट। मिनिमम आप आठ दस घंटे के लिए इसे ज़रूर भिगोएँ, तभी चने का अच्छा रिज़ल्ट आता है। अब चने को डाल लेते हैं प्रेशर कुकर में और साथ में जिस पानी में मैंने चने भिगोए हैं उसे भी हम साथ में इस्तेमाल करेंगे। और अब हम इसमें कलर के लिए डालने वाले हैं, एक प्लेट ले लेंगे, उसके ऊपर एक सूती कपड़ा बिछा लेंगे इस तरह कॉटन का, दो बड़े चम्मच आंवला पाउडर, तीन चार लौंग, एक टुकड़ा जावित्री, जावित्री बहुत ही अच्छी खुशबू देती है, दो बड़ी इलायची, दो तीन छोटी इलायची और तेज़पत्र के दो तीन टुकड़ा। इसे हम एक छोटी सी अच्छी सी टाइट सी पोटली बाँध देंगे और इसे डाल देंगे कुकर में। इसकी जगह आप चाय पत्ती का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन आंवला हेल्दी ऑप्शन है। चाय पत्ती से कलर तो आ जाएगा लेकिन चाय हेल्दी नहीं होती है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच डाल दिया मैंने नमक पकने के लिए। प्रेशर कुकर को बंद करेंगे और मैंने दो इसमें आलू डाले हैं कट करके। आलू पूरी तरह ऑप्शनल है और पाँच सौ एम एल के करीब हम और पानी डाल लेंगे और एक सीटी आने के बाद लगभग 40 से 45 मिनट तक हम इसे लो फ्लेम पे कुक करेंगे। देखिए 40 मिनट के बाद चने बहुत ही अच्छे से उबले हैं और कितना बढ़िया कलर आया है आंवले का। एक पैन में तीन चार चम्मच वेजिटेबल ऑयल गरम करेंगे। दालचीनी के छोटे छोटे तीन चार टुकड़े डाले हैं मैंने, दो हरी इलायची, दो टुकड़े तेज़पत्र, तीन चार लौंग, दो बड़ी इलायची स्लिट कर लेंगे इसे, थोड़ा क्रश कर लेंगे हल्का सा, एक टुकड़ा जावित्री और अब आप डाल लेते हैं मोटी सौंफ एक चम्मच बड़ा। सौंफ को अच्छा सा खुशबू आने तक लो फ्लेम पे हम इन मसालों को भुनेंगे और उसके बाद एक बड़ा चम्मच साबुत जीरा, जीरे को भी अच्छे से भुनेंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे हींग। ये डली वाला हींग है, इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा होता है। दो तीन मिर्चों को फ्रंट से एक टुकड़ा निकाल लेंगे और फिर इसे गोल्डन होने तक भून लेंगे। आधा चम्मच ड्राई जिंजर पाउडर, सौंठ। सौंठ का चने में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है, इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे।
और उसके बाद तीन मिर्चों को स्लिट करके या टुकड़े करके आप इसमें डाल लें। मिर्चों की खुशबू आने के बाद हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर, मेथी दाना आधा पाउडर, आधा चम्मच, लाल मिर्ची एक चम्मच और देगी मिर्च दो चम्मच। इन्हें अच्छे से भुनेंगे। लो फ्लेम पे ही सारे मसाले भुनने ताकि मसालों को अच्छा फ्लेवर आए, मसाले जले नहीं, तभी सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आएगा। और ये है टोमेटो प्यूरी। तो चार पांच बड़े टमाटर का मैंने प्यूरी तैयार कर लिया है, उसे इसमें ऐड कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे हाई टू मीडियम। अभी हम हाई करेंगे स्टार्टिंग में क्योंकि टमाटर ने काफ़ी पानी छोड़ा है, तो इसे हाई फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे और एकदम पानी के सूखने तक हमें इसे ड्राई करना है। साथ में डाल दूँगी कसूरी मेथी एक चम्मच और ये डाला मैंने ब्लैक पेपर पाउडर एक छोटा चम्मच और ये है अमचूर पाउडर। तो अमचूर मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच खट्टा करने के लिए। खट्टा टेस्ट आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे हमें एकदम ड्राई करना है। टमाटर को, टमाटरों को अच्छे से पकाना है, तभी सब्ज़ी का जो ग्रेवी है वो अच्छी बनती है। और बीच-बीच में इसे हमने चलाते भी रहना है। मैंने एक चौड़े पैन का इस्तेमाल किया है, आप देख सकते हैं। इसलिए किया है कि पैन में जब हम मसाला भूनते हैं, जैसे हमने टमाटर को ड्राई करना है, तो ये जो है इसमें ड्राई जल्दी होगा। अब हम मसाले को शिफ्ट कर लेते हैं कढ़ाई में। मैंने बड़े वाली कढ़ाई ली है और जो हमने आलू डाले हैं, सबसे पहले मैंने आलू निकाल लिए हैं। अब आलू को आप चाहें तो इसके टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। इसके चार टुकड़े कर दें एक आलू के। और आलू का आप देख सकते हैं आंवले के कारण बहुत ही अच्छा कलर आया है, लेकिन मैं इसे करूँगी क्रश। मैशर से मैश कर लेंगे और ऐसे मैश भी करते जाएंगे, लगातार इसे चलाते भी रहेंगे ताकि मसाले के साथ ही इसकी आलू की अच्छे से भुनाई हो जाए। तो आलू बिल्कुल अच्छे से क्रश हो चुके हैं। इससे जो ग्रेवी है चने की वो काफ़ी गाढ़ी होती है। और अब हम चने के जो सारे चने चने हैं उसे निकालेंगे और कढ़ाई में मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो लगभग डेढ़ दो मिनट तक हम इसे भून लेंगे ताकि चने में मसाले का टेस्ट अच्छे से आ जाए। और चने भूनने के बाद हम जो कुकर में हमारा जो पानी बचा है, थोड़े से चने भी है लास्ट में, उसे भी इसमें डाल देंगे। तो पहले कर लेते हैं चनों की अच्छे से भुनाई।
तो चलिए, भुनाई हो चुकी है कंप्लीट और चने बहुत ही अच्छी खुशबू भी दे रहे हैं। आप डाल लेते हैं जो हमारा कुकर में पानी बचा है उसे और लास्ट में थोड़े बहुत चने के दाने हैं उसे भी साथ ही डाल लेंगे। तो अब हम चेक कर लेते हैं, हमें ग्रेवी की ज़रूरत है तो हम थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं और स्वाद अनुसार डाल लेंगे नमक, क्योंकि चने अभी हमने मसाले के साथ भी इसे लगभग चार पाँच मिनट और पकाना है, तभी चने का टेस्ट अच्छा आएगा। अब ये और ज़्यादा पानी ऑब्ज़र्व करेंगे और जैसे जैसे चना पकता जाएगा पानी की ज़रूरत ज़्यादा रहेगी, इसलिए मैंने इसमें एक्स्ट्रा पानी डाल दिया है। और अब हम इसे, मैंने एक मैशर ले रही हूँ जिसे आलू मैश करते हैं। चने पकते भी जा रहे हैं और साथ में इसे हल्का हल्का हम क्रश करेंगे चनों को, तभी चनों का टेस्ट अच्छा आता है। चना खड़ा रहेगा तो इतना अच्छा इसका टेस्ट नहीं आता है। इस तरह से ग्रेवी भी थिक हो जाएगी, जैसे ही एक उबाल आएगा चने एकदम गाढ़े हो जाएँगे और हल्का हल्का हाथों से हमें जैसे कुछ चने मैश हो जाएँगे और कुछ खड़े रहेंगे, तो उस तरह से चना अच्छा लगता है। ये देखिए हल्के हल्के हाथों से मुझे इसे मैंने मैश कर लिया है। अब ये देखिए उबाल भी आ चुका है और एक उबाल आते ही चने एकदम गाढ़े लगने स्टार्ट हो गए हैं। चने काफ़ी क्वांटिटी में है, आधा किलो चने बनाए हैं मैंने ये। ये देखिए पकते पकते इसका कितना अच्छा कलर आया है, अब एकदम डार्क हो गया है और आंवले से खट्टापन भी आता है। अब लो फ्लेम पे हम इसे तीन चार मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। उससे पहले मैं आधा चम्मच डाल दूँगी गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पत्ती। इसे हमने पकते हुए डालना है और ढक के पकाएंगे। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है पकते हुए। गार्निशिंग के लिए हम धनिया और गरम मसाला बाद में यूज़ करेंगे। तो पकते हुए थोड़ा सा आधा चम्मच गरम मसाला और धनिया ज़रूर डालें और इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पे तीन चार मिनट तक पकाएंगे अच्छे से। और उसके बाद कटी हुई धनिया पत्ती और थोड़े से गरम मसाला सा इसे गार्निश कर लेंगे। ये देखिए चने बहुत ही बढ़िया एकदम थिक ग्रेवी वाले बने हैं। इसे आप रोटी चावल जैसे चाहे खा सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.